राजधानी देहरादून में कैबिनेट मंत्री सतपाल महाराज ने कैंप कार्यालय के साथ लगने वाली दीवार पर लेखन वॉल पेंटिंग की शुरुआत की है, जहां कैबिनेट मंत्री सतपाल महाराज ने दीवार पर अपने हाथों से कमल फूल के अंदर रंग भरा और तीसरी बार कमल खिलाने की बात कही। इस दौरान कैबिनेट मंत्री सतपाल महाराज ने कहा कि लंबे इंतजार के बाद 22 जनवरी को अयोध्या में प्रभु रामचंद्र की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है और मुझे भी अयोध्या जाने का आमंत्रण मिला है। मैं आज निहाल बाबा फकीर सिंह खालसा को, जिन्होंने अठारह के अंदर भगवान राम की चौकी बनाई और पूरे परिसर के अंदर राम राम लिखा, इसके साथ ही मैं उन निहंगों को प्रणाम करना चाहता हूं जिनके बलिदान को अब साकार रूप दिया जा रहा है। देहरादून से ब्यूरो चीफ अवनीश गुप्ता की रिपोर्ट।
बात है 22 तारीख को जनवरी को अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। हमको भी वहाँ पर आगमन का निमंत्रण मिला है और ये हम सबके लिए बहुत प्रसन्नता की बात है। मैं आज याद करना चाहूँगा निहंग बाबा फ़कीर सिंह खालसा को, जिन्होंने 1858 के अंदर वहाँ पर भगवान राम की चौकी बनाई और पूरे परिसर के अंदर राम राम लिख दिया। दो साल तक फ़कीर सिंह जी वहाँ पर पहरेदार रहे, चौकीदारी की और ये न्यायालय के अंदर ये बात आई भी थी। तो मैं उन निहंगों को यहाँ से प्रणाम करना चाहता हूँ और निश्चित रूप में उनका बलिदान आज साकार हो रहा है। इसमें 500 साल की लड़ाई जो है आज निश्चित रूप में हमें विजय पाई है। पूरी दुनिया के अंदर लोग अचंभित हैं और बड़े प्रसन्न हैं कि भगवान राम का यहाँ पर विशाल मंदिर बन के तैयार हो रहा है। ये पूरे भारतवर्ष के लिए गौरव की बात है, यहाँ के रहने वालों के लिए गौरव की बात है।